हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप सभी बढ़िया होंगे। आज फिर से van daroga मुख्य परीक्षा के सिलेबस के अनुसार एक चैप्टर को कवर करेंगे। वो चैप्टर सत्रहवां है जिसका नाम है वन प्रमाणन। इस चैप्टर के अंत में हम लोग इस पे आधारित जो प्रश्न एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं या बनने वाले हैं उनको भी कवर करते चलेंगे। तो सबसे पहले इस चैप्टर में हम लोग देखते हैं परिचय। परिचय में क्या है? परिचय में जितना दिया रहेगा उसको भी कवर करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट को भी। वन प्रमाणन रियो अर्थ समिट के 1990 के दशक में शुरू किया गया एक वैश्विक आंदोलन, एक बाजार आधारित गैर नियामक संरक्षण उपकरण है जिसे एक स्वतंत्र तृतीय पक्ष द्वारा जंगलों के बाहर वनों और पेड़ पौधों के अस्थायी प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए डिजाइन किया गया है। कई विकसित देशों ने अपने देशों में गैर प्रमाणित लकड़ी, गैर लकड़ी वन उत्पादों और लकड़ी आधारित सामानों के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि निर्यात के लिए अस्थायी वन प्रबंधन प्रमाण पत्र प्राप्त करना अनिवार्य हो गया है। अब हेडिंग है वन प्रबंधन परिषद। ये परिषद के बारे में भी हम लोग जानेंगे। वन प्रबंधन परिषद विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त प्रमाणन प्रणाली है जिसने वन संरक्षण मानकों के तहत मिलियन हेक्टेयर वन भूमि प्रमाणित किया है। एफएससी एक स्वैच्छिक बाजार आधारित प्रणाली का उपयोग करता है जिसमें वनों, लकड़ी से संबंधित उत्पादों से जुड़ी कंपनियों का एफएससी के सिद्धांतों और मानदंडों के विरुद्ध ऑडिट किया गया है या किया जाता है। प्रदर्शन आधारित मानक पर्यावरण, सामाजिक और आर्थिक मूल्यों को शामिल करते हैं और यह सुनिश्चित करने के लिए तैयार किए जाते हैं कि वनों का प्रबंधन अस्थायी रूप से हो। एफएससी जंगलों से उत्पादों की बिक्री के बिंदु तक पता लगाने की क्षमता सुनिश्चित करता है। उत्तरदायित्वपूर्ण तरीके से काटे गए जंगलों से निर्मित उत्पादों की पहचान एफएससी लोगों से की जाती है, जिसे प्रमुख पर्यावरण समूहों द्वारा वन प्रमाणन का स्वर्ण मानक माना जाता है। अब हेडिंग है वन प्रमाणन के प्रकार। इसमें देखेंगे वन प्रमाणन दो प्रकार के होते हैं। पहला है वन प्रबंधन का प्रमाणन, जो यह आकलन करता है कि वनों का प्रबंधन मानकों के एक निर्दिष्ट सेट के अनुसार किया जा रहा है या नहीं। और दूसरा है हिरासत की श्रृंखला का प्रमाणीकरण, कभी-कभी सीओसी प्रमाणन के रूप में संदर्भित, जो सत्यापित करता है कि प्रमाणित सामग्री की पहचान की गई है या वन से अंतिम उपभोक्ता तक उत्पादन प्रक्रिया के माध्यम से गैर प्रमाणित या गैर नियंत्रित सामग्री से अलग रखा जाता है। किसी अंतिम उत्पाद को प्रमाणित के रूप में लेबल करना वन प्रबंधन प्रमाणन और श्रृंखला के संरक्षण प्रमाणीकरण दोनों आवश्यक है। अधिकांश अधिकांश वन प्रबंधन प्रमाणन मानक वन के आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरण और तकनीकी पहलुओं के एक विस्तृत श्रृंखला को संबद्ध करा करते हैं। प्रमाणीकरण के अधीन वन क्षेत्र में और उसके आसपास रहने वाले श्रमिकों और परिवारों की भलाई सहित प्रबंधन करना होता है। वन प्रमाणन वनों के सतत उपयोग और प्रबंधन को बढ़ावा देने और अस्थायी रूप से की पहचान करने के लिए एक बाजार तंत्र है। अब वन प्रमाणन के लाभ क्या हैं उनको हम लोग एक एक करके देखेंगे। वन प्रमाणन का सबसे तात्विक लाभ सुधारों के कारण वन संचालन को सुव्यवस्थित करना है। प्रमाणित वन उत्पाद हमेशा अप्रमाणित उत्पादों की तुलना में अधिक कीमत प्राप्त नहीं करते हैं। प्रमाणीकरण कुछ बाजारों तक पहुंच बनाए रखने के लिए आवश्यक हो जाता है या हो सकता है। भारत में वन प्रमाणीकरण योजना, इसके अंतर्गत हम लोग देखेंगे। भारत में अब विशेष रूप से भारतीय वनों के लिए विकसित विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त वन प्रमाणीकरण योजना है। जिनेवा स्थित एक गैर लाभकारी संगठन ने network for certification and conservation of forest द्वारा विकसित सतत वन प्रबंधन के लिए प्रमाणन मानक का समर्थन करने का फैसला किया, जो एक भारतीय गैर लाभकारी संस्था है। 4 मार्च 2019 को अस्थायी वन प्रबंधन के लिए स्वतंत्र तृतीय पक्ष प्रमाणन प्रदान करने वाली अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी संस्था वन प्रमाणन के अनुमोदन के लिए कार्य परिषद ने डाक मत पत्र के माध्यम से यह निर्णय लिया। एनसीसीएफ की स्थापना 2015 में वन आधारित उद्योगों, गैर लाभकारी संस्थाओं, वन लेखा परीक्षकों और सरकारी वन विभागों के प्रतिनिधियों द्वारा भारत के वनों और उनके उत्पादों और उनके टिकाऊ प्रबंधन को प्रमाणित करने के लिए मानक निर्धारित करने के उद्देश्य से की गई थी। भारत में वन आधारित उद्योग विशेष रूप से कागज, बोर्ड, प्लाईवुड, मध्यम घनत्व फाइबर बोर्ड, फर्नीचर और हस्तशिल्प आदि के लिए यूरोपीय संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका सहित पश्चिमी बाजारों में अपनी बाजार पहुंच बढ़ाने के लिए वन प्रमाणन पर जोर दे रहे हैं। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री हर्षवर्धन ने ग्रीन गुड डीड्स मूवमेंट के तहत अस्थायी वन प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए केवल प्रमाणित लकड़ी से बने उत्पादों को खरीदने के महत्व पर जोर दिया था। एनसीसीएफ की वन प्रमाणन योजना का उद्देश्य भारत के वन प्रबंधन व्यवस्था में सुधार करना है, जिसकी अक्सर वन अधिकारी, वन क्षरण, जैव विविधता हानि, अतिक्रमण, जनशक्ति की कमी आदि जैसे विभिन्न मुद्दों के लिए आलोचना की जाती है, आलोचना की जाती है। अब देखते हैं आगे। अब इस पे आधारित जो बहुविकल्पी प्रश्न है एग्जाम में पूछे गए हैं या इस पे बनने वाले हैं, उनको हम एक एक करके देखेंगे। पहला है कि निम्नलिखित में से कौन सा वन के लिए एक तंत्र है, तो वह है वन प्रमाणन। ये ऑप्शन इसका सही होगा। दूसरा है वन प्रमाणन किसको संदर्भित करता है, तो ये आपका देखिए, देखते हैं हम लोग। वन प्रबंधन इकाई प्रमाणन ईएमयू सही है। हिरासत की श्रृंखला प्रमाणन सीओसी को, यानी इसका जो ए और बी दोनों सही है, इस तरह से देख रहे हैं तो सी ऑप्शन को हम लोग सही मानेंगे। नेक्स्ट है वन प्रमाणन को बढ़ावा देने के लिए कौन एक चरणबद्ध दृष्टिकोण की वकालत करता है, तो वह है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ। नेक्स्ट है विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त वन प्रमाणन प्रणाली है, तो वह है forest stewardship council. A option इसका सही होगा। नेक्स्ट है वन प्रमाणन का लक्ष्य समूह है, तो कौन सा लक्ष्य समूह है, तो इसमें जितने भी हैं सब होंगे। कागज और लुगदी कंपनियां, अनुसंधान और विकास संस्थान, प्रमाणन कंपनियां, उपयुक्त सभी, तो डी ऑप्शन इसका सही मानेंगे। नेक्स्ट है विदेशी अनुसंगियों और फ्रेंचाइजी का मुख्यालय कहाँ है, तो वह है स्विट्जरलैंड में। ए ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है वन प्रमाणन कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है, सी अभी हम लोग देखे हैं ऊपर। अधिकांश वन प्रबंधन प्रमाणन मानक वन के किन पहलुओं की एक विस्तृत श्रृंखला को संबोधित करते हैं, तो वो है आपके सभी हो जाएंगे, आर्थिक, सामाजिक, पर्यावरण और तकनीकी। इस तरह से डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है बुनियादी प्रमाणीकरण आवश्यकताओं में शामिल है, तो कौन सा शामिल है, वो है कानून का अनुपालन। ए ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट है इनमें से कौन एक स्वतंत्र रेन फॉरेस्ट अलायंस का एक कार्यक्रम है, तो वो आपका है स्मार्ट वुड। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इस तरह से इस चैप्टर को हमने भी कवर कर लिया और सारे प्रश्न भी बता दिए गए जितने भी इंपॉर्टेंट बनने वाले थे। आशा करते हैं कि आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।